Hello everyone, welcome back to my YouTube channel newTURN. Friends, I hope आप सब सेफ होंगे और आप सबके MHTCET के PERCENTILE बहुत ही अच्छे बने होंगे यार। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं CAP ROUND का टोटल SCHEDULE. ओके, कब आपका रजिस्ट्रेशन शुरू हो रहा है, कब आपका फर्स्ट CAP ROUND, कब आपका सेकंड CAP ROUND, कब आपकी प्रोविजनल मेरिट लिस्ट, सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ओके, और जो जो मैं चीज़ें आपको डिस्प्ले करूंगा उसका आपको स्क्रीनशॉट लेके रखना है यार, बाद में आपको वो चीज़ काम आएगी। ओके, तो शुरू करते हैं अभी वीडियो को। वीडियो को शुरू करने से पहले एक चीज़ यार, अभी तक आप आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब करो, क्योंकि CAP ROUND से रिलेटेड हर एक अपडेट और MHTCET 2020 से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको इस चैनल पे सबसे पहले मिलेगी। ओके, और आगे आप कॉलेज में जाओगे यार, कॉलेज से रिलेटेड भी हर अपडेट आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी। ठीक है, तो अभी शुरू करते हैं यार। तो देखो, आपका online registration of application and uploading of required document by the candidate for admission on website, इसकी जो डेट है फर्स्ट डेट उसकी नाइन ट्वेल्व टू थाउजेंड ट्वेंटी से लेके आपका पंद्रह बारह दो हज़ार बीस तक, पंद्रह दिसंबर तक है आपके, सिर्फ बारह बजे तक। ओके, ट्वेल्व पी एम वहाँ पे उन्होंने लिख दिया है, eleven fifty nine P M. Okay, इस दौरान आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो आपका कैप, CAP ROUND process के लिए। ओके, दूसरी जो डेट है document verification and confirmation of application form for admission by online mode. इस बार आपको एफसी सेंटर वगैरह जाने की ज़रूरत नहीं, आपका ऑनलाइन ही होगा। उसकी स्टार्टिंग, अ, फर्स्ट डेट है यार नाइन ट्वेल्व टू थाउजेंड ट्वेंटी और एंडिंग डेट है सिक्सटीन ट्वेल्व टू थाउजेंड ट्वेंटी। मतलब आपका जब आज से ही आपका शुरू हो रहा है आपका वेरिफिकेशन का प्रोसेस। ओके, तो जल्द से जल्द वेरीफाई कर लो यार, बाद में वेबसाइट वगैरह हैंग होने के प्रॉब्लम्स आते रहते हैं। ओके, तो तीसरी डेट है आपकी display of provisional merit list for Maharashtra state, all India, union territory of Jammu Kashmir and union territory of Ladakh. मतलब आपकी, अ, display of provisional, provisional merit list आपको दिखेगी, अ, अठारह बारह दो हज़ार बीस के दिन। ठीक है, ये आपका प्रोविजनल मेरिट लिस्ट डेट है। उसके बाद submission of grievance if any for, मतलब आपको कुछ डाउट होगा, आपका मतलब कुछ गलती हो गई होगी आपके फॉर्म फिलअप में, तो आप करेक्ट कर सकते हो नाइनटीन ट्वेल्व टू थाउजेंड ट्वेंटी से लेके ट्वेंटी ट्वेल्व टू थाउजेंड ट्वेंटी तक up to five P M. Okay, तो ये थी चौथी डेट आपकी। इसके आगे की डेट्स हम देखेंगे यार। उससे पहले एक चीज़, UNACADEMY पे upcoming free classes for, uh, MHTCET 2021 के बच्चों के लिए चल रही है। तो आपके कोई जूनियर्स होंगे या आपके कोई रिलेटिव्स होंगे, उन्हें ज़रूर बताओ यार इस चीज़ के बारे में। बिल्कुल फ्री क्लासेस है ये। ओके, और सारे फैकल्टीज़ मतलब आई I T N से, एन आई टी एन से एकदम रेप्यूटेड फैकल्टीज़ द्वारा आपको पढ़ाया जाएगा और एकदम मुफ्त है यार ये चीज़। ओके, फ्री में, सबसे बड़ी बात तो फ्री में। और UNACADEMY एक इंडियाज़ लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है और उस पर चीज़ें आपको फ्री में मिल रही है, तो आपको इस चीज़ का ज़रूर फ़ायदा लेना चाहिए। ओके, तो आपके रिलेटिव्स वगैरह उनको बताओ यार। यहाँ पे आप, मैं आपको SCHEDULE बता देता हूँ। देखो यहाँ पे जो फैकल्टीज़ है उनके नाम देखो आप, स्वाति पवार मैम, राहुल मोहानी सर, इनको आप यूट्यूब पे भी देखते होंगे बहुत बार, मुकुल श्रीवास्तव सर, इनको भी आप यूट्यूब पे देखते होंगे। तो ये आपको पढ़ाने वाले हैं और वो खुद आईआईटी बॉम्बे से हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे मैंने SCHEDULE डिस्प्ले किया है। टेंथ ऑफ दिसंबर को आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ाने वाले हैं, टेंथ ऑफ दिसंबर को आपका MCQs on general organic chemistry पे आपका Lectures है, ठीक है। तो ये Lectures फ्री में है ना यार, तो अटेंड कर लो, ओके। और आप कोड यूज़ कर सकते हो newTURN, sorry MHTCET new, अगर आपको प्लस सब्सक्रिप्शन वगैरह लेना है UNACADEMY का तो, ठीक है। तो ज़रूर ये चीज़ का एक्सपीरियंस लो यार, हमारे टाइम पे ये चीज़ें सारी, ये सारी चीज़ें मौजूद नहीं थी, ओके। तो कहीं ना कहीं कमी थी यार वहाँ उस समय, इस समय आपको किसी भी चीज़ की कमी नहीं है, तो आपको इसका मतलब कम्प्लीटली आपको इसका बेनिफिट उठाना चाहिए, ओके। तो ये था यार सारा UNACADEMY के बारे में। बैक टू द पॉइंट आते हैं और अपना SCHEDULE डिस्कस करते हैं। तो देखो display of final merit list, आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट आपकी बाईस बारह दो हज़ार बीस को आपकी डिस्प्ले होगी। उसके बाद display of provisional category wise seat matrix, ठीक है, जो, अ, category wise provisional seat matrix रहेगा वो आपका बाईस को ही आपका रिलीज हो जाएगा। इस बार बहुत प्रोसेस फास्ट है यार, क्योंकि आपको एफसी सेंटर जाने की ज़रूरत नहीं है, सब घर पर बैठ के या साइबर पे ही आपकी सारी प्रोसेस ऑनलाइन हो जाने वाली है। उसके बाद का SCHEDULE है CAP round फर्स्ट का। देखो online submission and confirmation of option form of CAP round one through candidates log in by, by the candidate, मतलब जो आप, आपका ऑनलाइन सबमिशन होगा या कंफर्मेशन होगा CAP round फर्स्ट का, वो होगा twenty three twelve two thousand twenty, okay, मतलब तेईस दिसंबर को आपका होगा और वो चलेगा पच्चीस दिसंबर तक। उसके बाद display of provisional allotment of CAP round first, मतलब आपको कौन सा कॉलेज मिला है वो आपको ट्वेंटी एट को पता चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद, अ, accepting the offered seat by the candidate through his और her login as per the allotment of CAP round first, जो आपको, अ, कॉलेज मिला है CAP round में उसको आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा ट्वेंटी नाइन से थर्टी वन दिसंबर तक, ओके। इसके बाद reporting to the allotment institute and confirmation of admission by the submitting required documents and payment of free, uh, fee after CAP round first, मतलब आपको, अ, सेंटर पे जाना पड़ेगा, आपको जो सेंटर अलॉट किया गया है उस सेंटर पे आपको जाना पड़ेगा और, अ, ये डॉक्यूमेंट सारे कलेक्ट करने पड़ेंगे। उसकी डेट है यार ट्वेंटी नाइन से लेके थर्टी वन दिसंबर तक, ओके। ये सारी प्रोसेस बहुत फास्ट फास्ट है यार, इसीलिए आपको बहुत जल्दी जल्दी ये सारी चीज़ें करनी है, ओके। बात की, बात का SCHEDULE है यार CAP round सेकंड के लिए। तो देखो CAP round सेकंड के लिए, अ, एक चीज़ है यार, इससे पहले एक चीज़, अगर आपको CAP round फर्स्ट भरने में दिक्कत आ रही होगी, मतलब आपको कॉलेज वगैरह सेलेक्ट करने में दिक्कत आ रही होगी, तो आप नीचे GOOGLE FORM दिया है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वो GOOGLE FORM फिलअप कर दो, मैं आपको प्रॉपर कॉलेज लिस्ट प्रोवाइड करके दूंगा, ओके।
मतलब बहुत मेरी पूरी टीम लगेगी यार, आपके मार्क्स आपके परसेंटाइल से मतलब जो बेस्ट रहेगा आपकी सिटी में वो कॉलेज हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। ओके, वहाँ पे आपको प्रेफरेंस लिखना है, आपको कौन सी सिटी में चाहिए, कौन सी ब्रांच चाहिए, सब चीज़ें आपको फिल करनी है GOOGLE FORM में, और उसके अकॉर्डिंग हमारी टीम आपको एक, एक ऐसी कॉलेज लिस्ट डिज़ाइन करके देगी, मतलब वो बेस्ट रहेगी आपके परसेंटाइल के हिसाब से। Okay, back to the point आते हैं यार CAP ROUND 2 का। CAP ROUND 2 का हम अभी SCHEDULE देखेंगे। Display of provisional merit, uh, vacant seats for CAP ROUND 2, मतलब जो जो सीटें बचेंगी CAP ROUND 1 से वो आपको CAP ROUND 2 में आपको यूज़ करने मिलेगी, और वो उसका डेट है यार फर्स्ट जनवरी। ओके, फर्स्ट जनवरी twenty twenty, twenty twenty one. Online submission and confirmation of option form of CAP round second through candidates log in by the candidate, उसकी डेट है यार सेकेंड जनवरी से लेके 4 जनवरी तक, मतलब आप सबमिट कर सकते हो ऑप्शन फॉर्म। उसके बाद आपका display of provisional allotment of CAP round second, उसकी डेट है 6/1/2021। उसके बाद की, अ, बाद की डेट है यार accept in the offered seat, मतलब जो सीट आपको मिलेगी वो आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी, फ्रीज फ्लोट करना पड़ेगा उसके ऊपर। वो डेट है आपकी 7/1/2021 से लेकर 9/1/2021। ओके, आखिरी डेट है यार reporting to the allotted institute and confirmation of admission by the submitting required document and payment of fee after CAP round second. जो CAP ROUND सेकंड की जो पेमेंट फी होगी वो आपको, आ, सेंटर, अलॉटेड सेंटर में जाके आपको पे करनी पड़ेगी और उस वहाँ पे आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा, आपको मतलब प्रेजेंट ही लगानी पड़ेगी। उसकी डेट है यार 7 से लेके 9 जनवरी तक। तो देखो यार आपका 10 जनवरी तक पूरा आपका काम खत्म हो जाने वाला है। फिर आपको शायद आपका फर्स्ट फरवरी से आपका कॉलेज शुरू होगा, ऑनलाइन या ऑफलाइन जो भी है उसका भी मैं अपडेट डाल दूंगा। और एक चीज़ होती है यार, आपको CAP ROUND बहुत होशियारी से भरने हैं, ठीक है। आपका 50% काम होता है एग्जाम देना और 50% काम होता है आपका एडमिशन में होशियारी से फॉर्म फिलअप करना, एडमिशन प्रोसेस को समझना, CAP ROUND fill करना, ये आपका 50% काम होता है। और ये 50% काम आपको बहुत होशियारी से करना है। अगर आपको नहीं आता होगा तो GOOGLE FORM fill up कर दो यार, मैं आपको खुद कॉलेज लिस्ट बना के दूंगा, ठीक है। आपको वही कॉलेज लिस्ट पेस्ट करनी है और मैं ट्राई करूंगा आपको महाराष्ट्र का बेस्ट कॉलेज मिले आपके परसेंटाइल के हिसाब से। ओके, तो ये चीज़ थी यार आज की वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो यार ज़रूर, और नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब करो, ठीक है। और मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में फिर। अगर आपको किसी चीज़ से रिलेटेड डाउट हो तो आप मुझे Instagram, WhatsApp, Twitter, टेलीग्राम अपना मेल कर सकते हो, सब जगह मैं अवेलेबल हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।